नमस्कार, मैं सुशीला जांगड़ा, प्राध्यापिका इतिहास, विषय सामाजिक विज्ञान, उप विषय Naziwad aur Hitler ka Uday, शिक्षा विभाग हरियाणा। प्यारे बच्चों, आज का हमारा विषय है Naziwad aur Hitler ka Uday। Hitler का जन्म अठारह सौ नवासी ईस्वी में ऑस्ट्रिया के छोटे से नगर ब्रोनी में एक निर्धन परिवार में हुआ। गरीबी के कारण अच्छी शिक्षा प्राप्त न कर सका और 18 वर्ष की आयु तक उसके माता-पिता दोनों का देहांत हो चुका था। उसने वियना में एक राज मिस्त्री के यहाँ नौकरी कर ली। कुछ समय बाद ही प्रथम महायुद्ध छिड़ जाने पर वह सेना में भर्ती हो गया। आप जो स्लाइड में देख रहे हैं ये Hitler का एक चित्र है। इसको देखते ही ऐसी तस्वीर उभर कर हमारे सामने आती है कि जो जर्मनी का एक तानाशाह था। तानाशाह वह होता है जिसके पास राज्य की सारी शक्तियाँ उसी के पास हो। नाजी दल की स्थापना, नाजी दल का कार्यक्रम। प्यारे बच्चों, नाजी दल की स्थापना के लिए Hitler ने क्या किया? प्रथम महायुद्ध में जर्मनी की पराजय हुई और उसे वर्सेय की अपमानजनक संधि पर हस्ताक्षर करने पड़े। इससे Hitler बौखला उठा। 1919 में Hitler ने जर्मन वर्कर्स पार्टी नामक एक समूह की सदस्यता ले ली और अपना नियंत्रण स्थापित कर लिया और उसे नेशनल सोशलिस्ट पार्टी का नया नाम दिया गया। इस पार्टी को बाद में नाजी पार्टी के नाम से जाना गया। प्यारे बच्चों, अब हम आते हैं कि नाजी दल के क्या कार्यक्रम थे। नाजी दल ने जर्मन जनता के सामने बहुत ही सुव्यवस्थित और आकर्षक कार्यक्रम प्रस्तुत किया। इस कार्यक्रम की रूपरेखा इस प्रकार थी। नंबर एक, वर्सेय की संधि के अपमान का बदला लेना। नंबर दो, जर्मनी के खोए हुए उपनिवेश पुनः प्राप्त करके उसके साम्राज्य का विस्तार करना। नंबर तीन, जर्मनी की सैन्य शक्ति का अधिकाधिक विकास करना। नंबर चार, जर्मनी भाषी प्रदेशों को मिलाकर एक बृहत जर्मन राज्य की स्थापना करना। नंबर पाँच, यहूदियों को नागरिक अधिकारों से वंचित करना। नंबर छः, विदेशियों को जर्मनी में आकर न बसने देना। राष्ट्रीयता की भावना का व्यापक प्रचार तथा प्रसार करना। साम्यवाद तथा उदारवाद का प्रचार करने वाले समाचार पत्रों तथा संस्थाओं पर प्रतिबंध लगाना।
कृषि तथा उद्योगों को प्रोत्साहित करने के लिए निजी तथा सरकारी प्रयत्नों को बढ़ावा देना, संसदीय संस्थाओं का अंत करना, दलबंदी तथा विरोधी दलों का दमन करना। प्यारे बच्चों, इस प्रकार ये था Hitler का कार्यक्रम। Hitler का बंदी बनाया जाना, नाजी दल का सत्तारूढ़ होना, Hitler का तानाशाह बनना। प्यारे बच्चों, Hitler ने अपने प्रभावपूर्ण व्यक्तित्व तथा भाषणों द्वारा नाजी दल के सदस्यों में आश्चर्यजनक वृद्धि कर दी और उसे विश्वास हो गया कि वह गणतंत्र का तख्ता उलटकर स्वयं सत्ता हथिया सकता है। अपने इसी विश्वास के कारण 1923 में Hitler ने गणतंत्र को उलटने व सत्ता अपने हाथ में लेने का प्रयास किया। उसका यह प्रयास विफल रहा और उसे बंदी गृह में डाल दिया गया, जहाँ उसने अपनी पुस्तक मेन कम्प या मेरा संघर्ष लिखी। इस पुस्तक में उसके जीवन तथा राजनीतिक विचारों का वृत्तांत है। शीघ्र ही यह पुस्तक लोकप्रिय होकर नाजी दल की बाइबल बन गई। बंदी बनाए जाने के कारण Hitler लोगों में बहुत प्रिय हो गया। नाजी दल का सत्तारूढ़ होना। एक ही वर्ष के भीतर Hitler को जेल से रिहा कर दिया गया। 1925 से उन्नीस सौ उनतीस तक उसका समय नाजी दल के संगठन में व्यतीत हुआ। उसने स्थान स्थान पर इस दल की शाखाएँ स्थापित की। उन्नीस सौ उनतीस के विश्वव्यापी आर्थिक मंदे के कारण जर्मनी की दशा शोचनीय हो गई। देश में बेकारी और भूखमरी का बोलबाला था। Hitler ने इस परिस्थिति का भरपूर लाभ उठाया और उसने लोगों को बताया कि गणतंत्र राष्ट्र की समस्याएँ सुलझाने में असमर्थ है। अतः लोगों की संख्या बढ़ती चली गई। 1932 ईस्वी में राष्ट्रपति का चुनाव हुआ। इस चुनाव में Hitler हिंडनबर्ग के मुकाबले में खड़ा हुआ। हिंडनबर्ग विजयी रहा, लेकिन Hitler ने हिंडनबर्ग जैसी लोकप्रिय तथा प्रतिष्ठित नेता के मुकाबले में सैंतीस प्रतिशत वोट प्राप्त किए। इतने वोटों का मिलना Hitler के बढ़ते हुए प्रभाव का परिचायक था। साथ ही 1932 ईस्वी के चुनाव में नाजी दल को 230 सीटें मिली। इस प्रकार यह दल रिस्टाग का सबसे महान दल बन गया। Hitler का चांसलर तथा तानाशाह बनना। प्यारे बच्चों, राष्ट्रपति हिंडनबर्ग ने Hitler को अपना चांसलर बनाया। शासन सत्ता हाथ में आ जाने पर Hitler जान जर्मनी का तानाशाह बनने के सपने देखने लगा।
दमन के इस वातावरण में मतदान हुआ और नाजी दल बहुमत प्राप्त करने में सफल रहा। अप्रैल 1933 को नई संसद ने अपने सारे अधिकार चार वर्ष के लिए Hitler तथा उसके मंत्रिमंडल को सौंप दिए। इस प्रकार गणतंत्र का अंत सा हो गया। 2 अगस्त 1934 ईस्वी को राष्ट्रपति हिंडनबर्ग का देहांत हुआ। Hitler ने इस अवसर का लाभ उठाया और राष्ट्रपति के अधिकारों को भी अपने हाथ में ले लिया। 14 अगस्त 1934 ईस्वी को एक जनमत संग्रह ने उसके इस कार्य की पुष्टि कर दी और उसने राष्ट्रनायक फ्यूहरर की उपाधि धारण की। इस प्रकार शक्ति ग्रहण करने के एक वर्ष के भीतर ही Hitler जर्मनी का तानाशाह बन गया। प्यारे बच्चों, इस तरह Hitler जर्मनी का तानाशाह बन जाता है और नाजी दल के उदय के कारण। वर्से की अपमानजनक संधि नंबर दो, उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी का आर्थिक संकट। वर्से की अपमानजनक संधि, प्यारे बच्चों, प्रथम महायुद्ध में जर्मनी की हार हुई और उसे वर्से की अपमानजनक संधि पर हस्ताक्षर करने पड़े थे। इस संधि के अनुसार जर्मनी को एक बड़ी भारी राशि युद्ध में क्षतिपूर्ति के रूप में देनी पड़ी। उसके अनेक प्रदेश तथा उपनिवेश उससे छीन लिए गए। उसके सैन्य शक्ति को कम कर दिया गया। जर्मनी की कुछ कोयले की खानों पर मित्र देशों ने अधिकार कर लिया। इस प्रकार वर्से की संधि जर्मनी के लिए कठोर होने के साथ साथ अपमानजनक भी थी। इससे जर्मनी के मान को बड़ा भारी धक्का लगा। वाइमर गणराज्य वर्से संधि के अपमान का बदला न ले सका। इससे जर्मन जनता में असंतोष की लहर दौड़ गई। वे मित्र राष्ट्रों के आधिपत्य को कुचलकर जर्मनी के प्राचीन गौरव को स्थापित करने के लिए मचल उठे। ऐसी परिस्थितियों में Hitler ने जर्मन जनता को विश्वास दिलाया कि वह वर्से की संधि के अपमान को धोकर रहेगा। उसने तथा उसके दल ने हम फिर हथियार उठाएँगे का नारा लगाकर लोगों के दिलों में स्थान प्राप्त कर लिया। उन्नीस सौ उनतीस का आर्थिक संकट। प्यारे बच्चों, उन्नीस सौ उनतीस में विश्व आर्थिक संकट की चपेट में आ गया और इसका प्रभाव जर्मनी पर भी पड़ा। प्रथम महायुद्ध के कारण देश में पहले ही भूखमरी और बेरोजगारी का बोलबाला था। लगभग 60 लाख लोग बेकार हो चुके थे। वे देश में असंतोष और बेचैनी फैला रहे थे। गणतंत्र आर्थिक संकट को दूर करने में असफल रहा। इस पर Hitler को एक नई आशा की किरण दिखाई दी। उसने घोषणा की कि जर्मन जनता की इस सारी दुर्दशा का कारण वह सरकार है जो साम्राज्यवादी देशों के सामने घुटने टेक चुकी है।
साथ ही उसने जर्मनी के पूंजीपतियों और यहूदियों को आर्थिक संकट के लिए उत्तरदायी ठहराया। जून 1931 में किसानों पर लगभग तीन अरब डॉलर का ऋण था। नाजी दल ने इस ऋण को रद्द करने का आंदोलन करके किसानों को अपनी ओर आकृष्ट किया। अनेक उद्योगपतियों ने भी साम्यवाद से भयभीत होकर Hitler का समर्थन किया। इस प्रकार दिन प्रतिदिन नाजी दल के सदस्यों की संख्या में वृद्धि होती चली गई। वास्तव में आर्थिक मंदे ने Hitler और नाजी पार्टी के लिए संजीवनी बूटी का काम किया। नाजियों ने अधिकांश जर्मन जनता पर यह छाप छोड़ दी कि नाजी दल ही एक ऐसा दल है और Hitler ही एकमात्र ऐसा नेता है जो जर्मनी को आर्थिक संकट से छुटकारा दिला सकता है। नंबर तीन, वाइमर गणराज्य के प्रति असंतोष। नंबर चार, जातीय परंपरा तथा चरित्र। वाइमर गणराज्य के प्रति असंतोष। प्यारे बच्चों, जर्मन जनता को पहले ही गणराज्य में विश्वास न था। दूसरे परिस्थितियों ने वाइमर गणराज्य को अप्रिय बना दिया। इस गणराज्य के जन्म के साथ ही वर्सेय की अपमानजनक संधि पर हस्ताक्षर करने पड़े थे। क्षतिपूर्ति और निशस्त्रीकरण के कड़वे घूंट पीने पड़े। फलत यह जर्मनी जनता की मनोकामनाओं की तृप्ति न कर सका। इससे जनता में वाइमर गणराज्य के प्रति असंतोष फैल गया। उसकी आस्था एक तंत्रवादी शासन के प्रति ही बनी रही। Hitler ने जनता की इस आस्था का पूरा लाभ उठाया। जातीय परंपरा तथा चरित्र। प्यारे बच्चों, जर्मन लोग स्वभाव से ही सैनिक मनोवृत्ति के थे। अनुशासन की भावना उनमें कूट कूट कर भरी हुई थी। वीर पूजा करना उनका धर्म बन चुका था। Hitler के रूप में उन्हें एक ऐसा व्यक्ति मिल गया जो उनका फ्यूहरर बन सकता था। जर्मनों ने इस जातीय परंपरा तथा चरित्र ने नाजी दल के उदय का मार्ग प्रशस्त किया। नंबर पाँच, यहूदियों के विरुद्ध प्रचार। नंबर छः, Hitler का चुंबकीय व्यक्तित्व। नंबर सात, स्वयंसेवक दल। यहूदियों के विरुद्ध प्रचार। प्यारे बच्चों, Hitler को विश्वास था कि प्रथम महायुद्ध में यहूदियों ने जर्मनी को धोखा दिया है तथा मित्र राष्ट्रों की सहायता की है। जर्मन उद्योगों पर यहूदियों का अधिकार था तथा शासन कार्य में भी उनका विशेष हाथ था। Hitler ने जर्मन जनता को यहूदियों के विरुद्ध भड़काया और जर्मन लोग पहले से ही शासन तथा उद्योग में यहूदियों के प्रभुत्व से तंग आ चुके थे, अतः वे Hitler के अनुयायी बन गए। Hitler का चुंबकीय व्यक्तित्व। प्यारे बच्चों, Hitler असाधारण तथा प्रभावशाली व्यक्तित्व का स्वामी था। उसमें नेता बनने के वे सभी गुण विद्यमान थे।
वह प्रभावशाली तथा उच्च कोटि का वक्ता था। उसके भाषण बहुत जोशीले होते थे और उनमें जादू का सा असर होता था। लोगों का उस पर अंधविश्वास सा हो गया। वे उसे दैवी शक्ति समझने लगे। इससे नाजी दल के प्रसार तथा प्रसार में काफ़ी सहायता मिली। स्वयं सेवक दल। प्यारे बच्चों, मित्र राष्ट्रों ने वर्सेई की संधि के अनुसार जर्मनी की सैनिक शक्ति कम कर दी। इससे बहुत से सैनिक बेकार हो गए। Hitler ने इन सैनिकों को अपने स्वयंसेवक दल में भर्ती कर लिया। ये स्वयंसेवक नाजी सम्मेलनों की सुरक्षा करते तथा विरोधी दलों की सभाओं को भंग करते और थोड़े समय में ही इन स्वयंसेवकों का दल जनता में लोकप्रिय बन गया। इस दल ने देश के कोने कोने में Naziwad का प्रचार किया। पुनर्निर्माण या विदेश नीति। नंबर एक, वर्सेई की संधि का उल्लंघन, सार घाटी की पुनः प्राप्ति, रोम, बर्लिन, टोक्यो धुरी, सोवियत संघ पर हमला। प्यारे बच्चों, अब हम आते हैं वर्सेई की संधि का उल्लंघन। Hitler वर्सेई की संधि को जर्मनी के माथे पर कलंक का टीका समझता था और वह इस कलंक को धो डालना चाहता था। परिस्थितियों ने उसे स्वयं अवसर प्रदान किया। उसके सत्तारूढ़ होने से पूर्व जेनेवा में निशस्त्रीकरण सम्मेलन हो रहा था। इस सम्मेलन में जर्मनी के प्रतिनिधियों ने निशस्त्रीकरण की शर्त सभी राष्ट्रों पर समान रूप से लागू करने की मांग रखी, परंतु उसकी इस मांग पर उचित ध्यान न दिया गया। इस पर Hitler ने अपने प्रतिनिधियों को वापस बुला लिया गया। तत्पश्चात उसने राष्ट्र संघ की सदस्यता भी छोड़ दी। इससे संस्था को भारी धक्का लगा।